तो ये देखो, ये सवाल कितनी बार आया है, बहुत बार आया। डायरेक्शन निकालने आपको आना चाहिए। Poynting vector S, direction of propagation of electromagnetic wave one upon epsilon naught E cross B से दिया जाता है, ठीक है। तो जो ई क्रॉस बी जो डायरेक्शन, जो ई मतलब डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो होता है वो ई क्रॉस बी से electric field and magnetic field electromagnetic wave propagating along Z axis, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो पॉजिटिव जेड एक्सिस की साइड जा रहा है। देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है, this is the direction of S vector, electromagnetic wave positive Z axis में जा रहा है, this is the positive X, this is the positive Y. तो अगर ये वेव इधर जा रहा है तो इस लॉजिक से कहते हैं इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड किधर होना चाहिए। तो देखो अब ये यहाँ से ये के कैप, ये जो है वो के कैप की डायरेक्शन हमें पता है, एस की डायरेक्शन के कैप है। अब हम सबको पता है कि अगर ये के कैप है तो दाहिने हाथ का अगर यूज करोगे, right hand curl rule use करोगे तो तुम ई, ई की देखो अगर मान लेते हो ई की डायरेक्शन इधर है, आई साइड है, तो ई की डायरेक्शन अगर तुम देखोगे यहाँ, हाँ ई की डायरेक्शन तुम इधर मान लेते हो तो तुम्हें ई आई क्रॉस जे करोगे तो ऑटोमेटिकली के आ जाएगा। आई क्रॉस जे करोगे तो ऑटोमेटिकली के आ जाएगा, क्योंकि आई क्रॉस जे करोगे तभी जाके के कैप बनेगा, ठीक ना। तो ई क्रॉस बी करोगे तभी एस वेक्टर बनेगा। समझ में आ रहा है कुछ? तो राइट हैंड कर्ल भी यूज कर सकते हो और क्रॉस प्रोडक्ट भी ऐसे भी यूज कर सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन ही सही हो गया, बाकी चेक करने की जरूरत ही नहीं है।